नमस्कार, शाम के 4 बज चुके हैं। Face2Face लेकर हाजिर हूं मैं आपके साथ आशिमा त्यागी। और आज का मुद्दा है कि आखिर संगीत सोम इस तरह के बयान बार बार क्यों देते हैं। नागरिकता कानून के खिलाफ जारी प्रदर्शन को लेकर BJP नेताओं की बेलगाम बयानबाजी जारी है और इसी कड़ी में एक और नाम जुड़ गया है उत्तर प्रदेश से BJP विधायक संगीत सोम का। जी हां, संगीत सोम एक बार फिर अपने बयान के चलते चर्चाओं में है और इस बार संगीत सोम का दारुल उलूम देवबंद पर दिया बयान सुर्खियों में है। उनका कहना है कि देवबंद शुरू से ही आतंकवादियों को पनाह देने का काम करता आ रहा है और आज भी यही कर रहा है। लेकिन सवाल यह है कि क्या वाकई देवबंद धार्मिक विषयों से हटकर कट्टरवाद को बढ़ावा दे रहा है, जैसा कि संगीत सोम कह रहे हैं। और इसी पर Face2Face होंगे हमारे खास मेहमान BJP के प्रवक्ता विनय चौधरी और मुस्लिम स्कॉलर फजील अहमद। आप दोनों का बहुत बहुत स्वागत।
दारुल उलूम हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ।
तरीके का अगर कोई बयान देता है, FIR हो करके ने जेल में डालना चाहिए।
के लिए ऐसी भाषा का प्रयोग हो सकता था जो इनकी नानी माई याद दिला दे।
देवबंद हमेशा से, दारुल उलूम हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ है और आतंकियों को पनाह देने का काम करता है।
दारुल उलूम देवबंद हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ है, ये हम नहीं कह रहे, ये शब्द हैं अपने बयानों को लेकर चर्चा में रहने वाले सरधना से BJP विधायक संगीत सोम के।
देवबंद हमेशा से, दारुल उलूम हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ है।
उनका कहना है कि जहां शिक्षा का मंदिर होना चाहिए, जहां बच्चों को शिक्षा का पाठ पढ़ाया जाना चाहिए, वहां आतंकी शिक्षा दी जाती है। दारुल उलूम देवबंद शुरू से ही आतंकियों को पनाह देने का काम करता है और आज भी पनाह गाह बना हुआ है।
देवबंद हमेशा से, दारुल उलूम हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ है और आतंकियों को पनाह देने का काम करता है।
वहीं संगीत सोम के इस बयान के बाद प्रतिक्रियाओं का दौर भी तेज हो गया। विपक्षी दलों ने संगीत सोम के इस बयान पर तीखा प्रहार किया।
सब लोगों को इस तरीके का अगर कोई बयान देता है तो उनके खिलाफ FIR हो करके ने जेल में डालना चाहिए।
गोली मारो गोली मारो, तो इनसे और क्या उम्मीद आप कर सकते हैं? जनता ने जाने अनजाने में चुन दिया है, तो उतने समय तक जब तक वोट के राइट नहीं आ जाएंगे इनको भगाने के लिए, सत्ता से बाहर करने के लिए, तब तक ये अनर्गल बयानबाजी करते रहेंगे। अब चूंकि कानून का ला तो यहाँ है नहीं कहीं कुछ, तो इसलिए इनकी गिरफ्तारी भी नहीं हो सकती है। अब अनुराग ठाकुर देखिए, आज वित्त मंत्री है, कल भाषण देगा साथ में, गोली मारने की बात कर रहा है, तो अब इनसे उम्मीद और क्या कर सकते हैं? अब वह भाषा Congress नहीं यूज कर सकती जो ये लोग कर रहे हैं, नहीं तो इनके लिए ऐसी भाषा का प्रयोग हो सकता था जो इनकी नानी माई याद दिला देती।
जहां दारुल उलूम देवबंद को कट्टर धार्मिक बयानों के लिए जाना जाता है, तो वहीं संगीत सोम भी अपने विवादित बयानों के चलते चर्चा में अक्सर रहते हैं।
हमेशा से दारुल उलूम हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ है और आतंकियों को पनाह देने का काम करता है।
संगीत सोम ने फिर एक बार बयान देकर विवाद को जन्म दिया है।
आज भी उसी काम को कर रहा है और पहले भी करता था।
अब ये बयानबाजी का सिलसिला कहां जाकर थमेगा, ये देखना होगा।
मैं अभी कह रहा हूं, इन लोगों का तो काम यही बना हुआ है कि
सहारनपुर से मीना चौधरी, R9 TV, Uttar Pradesh, Uttarakhand.
Deoband हमेशा से, दारुल उलूम हमेशा से आतंकी अड्डा बना हुआ है और आतंकियों को पनाह देने का काम करता है। आज भी उसी काम को कर रहा है और पहले भी करता था। मैं अभी कह रहा हूं, इन लोगों का तो काम यही बना हुआ है कि ये देश विरोधी गतिविधियों में जो भी लिप्त होता है उन्हें फंडिंग करने का काम करते हैं और ये विदेशों से फंडिंग इसी नाम पर लेते हैं।
तो संगीत सोम का बयान इस वक्त सुर्खियों में है, लेकिन सवाल यहां पर यह खड़ा हो जाता है कि बार बार इस तरह की बयानबाजी क्यों? क्या वाकई जो दारुल उलूम को लेकर ये बयानबाजी संगीत सोम की तरफ से कही गई है और कट्टरवाद को बढ़ावा दे रहे हैं, तो क्या वाकई ऐसा है? और Face2Face की शुरुआत करते हैं और खास मेहमानों का मैं रुख कर लेती हूँ। फजील जी, मैं आपके पास आना चाहूंगी। आपने संगीत सोम को सुना, साफ तौर पर उनका ये कहना है कि आतंकवादी को पनाह देते हैं और आज भी यही सिलसिला चल रहा है, क्या वाकई ऐसा है?
देखिए, संगीत सोम उत्तर प्रदेश चुनाव के बाद बढ़िया बढ़िया 10 जोड़ी कुर्ता पजामा सिलवाए थे, बढ़िया बढ़िया सिल्क का सदरी सिलवाए थे। मुख्यमंत्री की शपथ लेने की उनकी पूरी इच्छा थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी ने उनके साथ धोखा कर दिया। वो मुजफ्फरनगर दंगा के बाद अपने आप को हीरो समझ बैठे थे। ये उनकी गलतफहमी थी कि पार्टी उनको मुख्यमंत्री बनाएगी। अब मुख्यमंत्री तो बनाया नहीं, छोटा मंत्री भी नहीं बनाया और संगठन में भी कोई पद नहीं दिया। हाशिए पर जा चुके हैं संगीत सोम। अब हाशिए पर गए हैं तो कोई ना कोई बयानबाजी करेंगे। तो ये तो बयानबाजी कर करके इन लोगों ने मुजफ्फरनगर में हजारों इंसानों की जान ले ली। अब भाजपा की सरकार है, कितना इस बयान को गंभीरता से लेके उन पर कार्रवाई करती है कि नहीं करती है, हम लोग तो इसको कोई गंभीरता से नहीं लेते। जो हाथी चलता है कुत्ते भोंकते हैं, ये भोंकते हैं तो भोंकने दीजिए, कुत्तों की जात ही भोंकने की होती है।
आपको सोच समझ के बोलना चाहिए। देखो, आप केवल एक नेता की बात नहीं कर रहे, वो नेता आपको पता होगा कि वो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, लेकिन आपको उसके बावजूद भी अगर सब आप अगर हम लोग मुस्लिम कम्युनिटी पे या हम लोग किसी भी नेता पे इस तरह उजूल जुलूल बात करें, केवल यही मुद्दा है।
मैं कह रहा हूं ना कि हाथी चलता है कुत्ता भोंकता है, कोई प्रॉब्लम है आपको? नहीं, मैं कह रहा हूं, मैं कह रहा हूं, फिर मैं कह रहा हूं, मैं फिर कह रहा हूं कि हाथी चलता है कुत्ते भोंकते हैं, आपको बुरा क्यों लग रहा है?
अगर हमारे नेता इस तरह की कार्रवाई करते हैं और इस तरह की बयानबाजी करते हैं तो आपको सहन करना पड़ेगा, आपको सोचना पड़ेगा, आपको खंडन करना पड़ेगा।
अरे हम कह रहे, हम कह रहे, हम फिर कह रहे, अरे हम नहीं, हम तो सहन नहीं करेंगे। हम कह रहे कि हाथी चलता है कुत्ता भोंकता है।
भारतीय जनता पार्टी का अगर कोई भी नेता मुस्लिम विरोधी बात करेगा तो करना पड़ेगा।
हम फिर कह रहे, हम फिर कह रहे कि कुत्ता भोंकता है, हम फिर कह रहे कि कुत्ता भोंकता है।
70 साल से आपने देखा होगा हिंदुओं को दबा कुचल के रखा गया।
हाथी चलता है कुत्ता भोंकता है, हम फिर कह रहे, एक बार नहीं 1000 बार कहूंगा, ऐसे बदतमीज इंसानों के बारे में गंभीरता से हम लोग कुछ नहीं लेते।
आपने Congress शासन के शासन में देखा होगा 70 साल से दबा के रखा गया, लेकिन आज सत्ता प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में किसी भी तरह के आप नेता के ऊपर उजूल जुलूल बात नहीं कर सकते।
ये सब भारतीय जनता पार्टी के लोग हैं जो जाकर के इस बात को तय करे।
आपको सोचना पड़ेगा, आपको अपने गिरेबान में झांकना पड़ेगा, आपको झांकना पड़ेगा।
हम झांक चुके हैं, हम झांक चुके हैं।
आप गलत बात करते हैं, आपको सोच के बात करनी पड़ेगी।
जिस तरह से हमारी शिक्षा का विध है, जिस तरह से हमारे शिक्षक संस्थान जहां पे आलमी और दीनी तालीम दी जाती है पूरी दुनिया के अंदर।
आप किस तरह की बात करते हो? आपके दिल में जो आता है आप बात करते हो। आप अभी कभी कभी आप सोच के चलते हो। प्रधानमंत्री मोदी जी ने साफ तौर पे कहा है हम लोग मुस्लिम विरोधी नहीं है, लेकिन आप संगीत देखो, संगीत सोम का वो अपना, भाई साहब संगीत सोम का वो अपना निजी विचार है, पार्टी इसका खंडन करती है।
ये संगीत सोम की बात हो रही है ना, मोदी जी कहाँ चले गए? क्या कहा मोदी जी ने? आप बताओ क्या कहा मोदी जी ने? नहीं क्या, अरे नहीं नहीं, मुकदमा कायम होना चाहिए।
साफ तौर पे प्रवेश वर्मा जी हो गए, हमारे सांसद हो गए, या संगीत सोम हो गए, वो उनका निजी विचार है, आपको समझना पड़ेगा।
एक हमारे ये इसी तरह के भाषा से मुजफ्फरनगर में दंगा हुआ, इसी भाषा से मुजफ्फरनगर का दंगा हुआ और योगी ने, उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी ने सारे मुकदमे वापस कर लिए, इसलिए ये बड़बोलेपन है, बड़बोले जिनको जेल में होना चाहिए वो विधानसभा में हो रहा।
आप देखो, आप बातों को मिक्स करके, उजूल उजूल बातों करके आप केवल मुद्दा बनाते हो। आपको सरकार को घेरने का आपको कोई वजह नहीं है, आपके पास में कोई तथ्य नहीं है। आपके पास में आप बताइए 6 साल के अंदर किसी भी तरह का देश के ऊपर कोई आतंकी हमला हुआ? आपसे मैं पूछना चाहता हूं इस चैनल के माध्यम से, 6 साल के अंदर कोई किसी भी तरह का कोई मुद्दा हुआ?
विनय जी, आज का मुद्दा संगीत सोम पर है, जो बयानबाजी हो रही है।
जो आतंकी है वही सरकार में है तो क्यों करेंगे?
अगर सरकार
संगीत जी,
वही लोग बम फोड़ते थे, प्रज्ञा ठाकुर जो बम फोड़ी वही सांसद बन गई।
वो प्रज्ञा ठाकुर जी बम फोड़े 6 साल से, उससे पहले मुंबई में आपने देखा होगा कितने हमले हुए थे, दिल्ली में पार्लियामेंट के ऊपर हमला हुआ, 6 साल में क्यों हमले नहीं हुए?
अरे प्रज्ञा ठाकुर ने बम, वो बम उस हमले में भी इन लोगों का हाथ था। उस अरे क्यों करकरे को मार दिया इन लोगों ने?
हर जगह खबरें चलती थी, हर जगह आपने देखा होगा हर तरह खबरें चलती थी।
करकरे की हत्या क्यों हो गई? इसी घटना को
एक घंटे
विनय जी,
भारतीय जनता पार्टी के अंदर सारा काम है, सारे कर्नल पुरोहित,
के अंदर आप बार बार देखते थे, इतने चैनलों पे हर जगह चलता था कि बम से बच के रहो, कितनी अफवाहें फैलाई जाती थी।
असीमानंद, नहीं क्रिमिनल।
6 साल के अंदर आपके पास कोई मुद्दा ही नहीं है, आपके पास सरकार को घेरने का कोई मुद्दा है ही नहीं।
अरे सर सुनिए, हमारे पास हमको मुद्दे की जरूरत नहीं है।
विनय जी, लेकिन आप ये जो संगीत सोम ने बयानबाजी की है, जैसा कि अभी आपने अपनी बातों में जिक्र भी किया है कि अब तक हिंदुओं को दबाए रखा, तो क्या इस बयानबाजी का आप समर्थन करते हैं?
हम सर
क्या वाकई ये राजनीति चमकाने के लिए हो रहा है या आप समर्थन ही करते हैं?
देखो, मैं साफ तौर पे पार्टी साफ, देखो ये इनका निजी बयान है, मैं संगीत सोम जी की कहूं या प्रवेश वर्मा जी की कहूं, पार्टी ने साफ तौर पे कहा है कि इनके ऊपर अगर इस तरह की है तो उनका निजी बयान है, पार्टी खंडन करती है इस बात का। लेकिन बशर्ते अगर आप हिंदुत्व पे बात करोगे, पार्टी में आप देख रहे होंगे 70 साल से दबाया कुचलाया जा रहा है हिंदुओं को, उसके बावजूद भी हिंदू आज केंद्र में सत्ता में बैठे हैं, तो इसका मतलब यह नहीं है कि आप उनके ऊपर किसी भी, आप पूरे, आप कैसी बात करते हैं?
हिंदू नहीं बैठे, हिंदू नहीं बैठे, नहीं हिंदू नहीं बैठे, इस देश का नागरिक बैठा है।
प्रधानमंत्री मोदी जी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी, अगर हिंदू मुसलमान नहीं होता है, अगर हिंदू मुसलमान नहीं होता है तो आपको इस तरह की बयानबाजी सुननी पड़ेगी, आपको सुननी पड़ेगी, आपको सुननी, आप इस तरह की कार्रवाई नहीं कर सकते, आप इस तरह की कार्रवाई नहीं कर सकते।
कोई हिंदू और मुसलमान नहीं होता है। आप सुनो मेरी, नागरिक होता है, नागरिक सरकार में नागरिक बैठा है। सुन लीजिए, नागरिक सुनिए, नहीं सुनेंगे हम जूते से मारेंगे ऐसे लोगों को, जूते से मारेंगे। हम कह रहे हैं कुत्तों को हम जूतों से मारेंगे। हम कह रहे हैं कि कुत्तों को जूतों से मारेंगे।
अगर इस तरह की कार्रवाई करेंगे तो आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी।
हम कह रहे, हम 100 कार्रवाई करने को तैयार।
अगर आपके ऊपर कार्रवाई की जाएगी, अगर इस तरह की बात करेंगे आप, जो देश विरोधी नारे लगाएगा, जो देश विरोधी नारे लगाएगा, सत्ता सरकार जिसकी है उसके खिलाफ समर्थन करती है, आपको जेल के अंदर हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष, हमारे पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष गृह मंत्री ने साफ तौर पे कहा है कि जो देश विरोधी नारे लगाएगा उनको पार्टी जेल के अंदर डालेगी, सरकार उनको जेल के पीछे डालेगी।
अरे हम तैयार है, हम तैयार है। हम 1947 से मैं इन कुत्तों को जूतों से मारूंगा। मैं कह रहा हूं, सुन ले, ये गद्दार है देश के, ये पाकिस्तान प्रेमी लोग जो पाकिस्तान बात करके पाकिस्तान की बात करने वाले गद्दारों से देश की वफादारी की उम्मीद नहीं की जा सकती। अरे कहां डाली, कहां डाली?
अगर देश विरोधी नारे आप लगाओगे, देश विरोधी नारे आप देख रहे हो, आपको देखो ना, शरजील इमाम को 24 घंटे के अंदर, शरजील इमाम को 24 घंटे के अंदर जेल के अंदर डाल दिया।
अनुराग ठाकुर को डाला, प्रज्ञा ठाकुर को डाला, आप प्रज्ञा ठाकुर को डाला, अनुराग ठाकुर को डाला, संगीत सोम को डाला। अरे प्रज्ञा ठाकुर को बताओ सर, तो मुसलमानों की जिम्मेदारी दोगे।
दिल्ली के मुख्यमंत्री ने साफ तौर पे कहा था कि आप इनको क्यों कुछ नहीं करते हो, 24 घंटे के अंदर जेल के अंदर डाल दिया और इस तरह की काम किया जाएगा।
प्रज्ञा ठाकुर ने महात्मा गांधी पर हत्या का आरोप लगाया। महात्मा गांधी जिसको प्रज्ञा ठाकुर को डाले कि नहीं डाले? आप प्रज्ञा ठाकुर को डाले, अनुराग ठाकुर थे, प्रज्ञा ठाकुर जिन्होंने बम ब्लास्ट किया, जो आतंकवादी है इस देश में, आपने टिकट देकर पार्लियामेंट बना दिया उनको।
प्रज्ञा ठाकुर जी का, अनुराग ठाकुर जी का कोई उनका निजी, मैं बार बार कहना चाहता हूं, उनका निजी बयान है, उनका निजी बयान है, ये पार्टी खंडन करती है इस बात का, उनका निजी बयान है।
नहीं, निजी बयान पे चर्चा नहीं होती है। वो पार्टी के विधायक के हैसियत से बोले।
आपने कल देखा होगा गोपाल नाम के, आपने कल देखा होगा गोपाल नाम के एक व्यक्ति ने बीच में सामूहिक
फजील जी, आपने जो जूतों से मारेंगे शब्द इस्तेमाल किया, ये आप संगीत सोम के बयान पर सवाल खड़ा करें, लेकिन आप इस तरह से बयानबाजी, इस तरह से आप टीवी पर बैठकर इस तरह से बयानबाजी करेंगे,
ऐसे बदतमीजों का जूता खोरों का इलाज जूता ही है। और ये जल्दी पिटेंगे ये लोग, जल्दी। ऐसे बदतमीजों को कानून कुछ नहीं कर पा रहा है। कल पुलिस के बीच से निकल
सर आपको ये शोभा देता है?
कानून नहीं कर रहा है, 24 घंटे के अंदर शर्जील इमाम को 24 घंटे के अंदर जेल के अंदर डाल दिया।
के एक लड़के ने गोली मारा।
आप कह रहे हैं कानून नहीं।
अरे तो संगीत सोम को क्यों नहीं, मुसलमान को तो डाल दोगे आप, मुसलमान को तो आप डाल दोगे,
दिल्ली का मुख्यमंत्री 3 साल से कन्हैया कुमार की फाइल को दबा के बैठा था, इसके बाद में आप शर्जील इमाम
तो क्या कर लिया आप,
लेकिन फजील
की फाइल को फिर आप देखो फिर
तो
जी, आप जो यहाँ
दबा के बैठेगा।
क्या कर लेंगे आप बोलिए,
अरे
पर शब्दों का इस्तेमाल
क्या
भैया, आप अपने
आपने किया,
कर लेंगे आप?
नेताओं को समझाओ ना,
नहीं,
जो बयान,
जो विपक्ष में आपकी कार्रवाई करते हैं, आपका समर्थन करते हैं, उन नेताओं को आप समझाइए ना।
केजरीवाल हिंदुस्तान का व्यक्ति नहीं है, मुख्यमंत्री नहीं है, मुख्यमंत्री नहीं है।
फजील जी आप
आपको अपना
आप
मुझे सुन पा रहे हैं?
नेता नहीं दिख रहा है।
फर्जी मुकदमे लगाओगे सरकार, आप
आप कांग्रेसी दल, जो आम आदमी पार्टी के दल है, कम्युनिस्ट लोग हैं, आप विपक्ष के लोग हमेशा सरकार को घेरने का काम करते हैं।
फजील जी, जो जूतों वाली बात आपने कही है, ये आपको शोभा देता है?
बिल्कुल शोभा देता है। अब यही शोभा देता है इस देश के अंदर,
ये आप ऐसी बयानबाजी नहीं कर सकते हैं टीवी
आप
इस देश के अंदर
पर बैठ के।
ये
सर, आप संगीत सोम को लेकर हमने आपको किस लिए बुलाया है?
यही शोभा देता है कि बदतमीजों की जवाब बदतमीजी से ही दी जा सकती है, जहर की काट जहर से दी जा
तो आप बदतमीजों का जवाब आप
फजील जी,
सकती है।
फिर आप
अब यही देश में चल रहा है बस। जो बदतमीज है वो बदतमीज की भाषा सुनता है, ना तो
लेकिन आप भी
तो ये तैयार
पार्टी उन पर कोई
बदतमीजी पर उतारू
रहिए,
कार्रवाई करती है,
होंगे सर।
आप फिर
मैं चाहूंगी आप माफी मांगिए,
न कानून कोई कार्रवाई करता है।
आप भाई साहब
जो
टीवी पर आप ये बयानबाजी
तैयार रहिए।
चाहेंगे वो बोल देंगे।
नहीं कर सकते हैं।
अगर इस तरह की भाषा आप देना चाहते हो तो सुनने की भी क्षमता रखिए, सुनने की भी क्षमता रखिए।
बिल्कुल हम सुन रहे और जवाब देंगे, हम जवाब देंगे।
अगर भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता इस तरह की बात करता है तो आपको सुनना पड़ेगा, आपको सुनना पड़ेगा।
लोकतंत्र में अधिकार है हमको। भारतीय तो आप मान गए, आप मान गए कि संगीत सोम,
आप इस तरह की क्षमता रखिए। अगर इस तरह की अनुराग ठाकुर जी ने कोई बयान दिया है तो सुनने की क्षमता रखिए।
अनुराग ठाकुर तो आप लोग तो महात्मा गांधी को गोली मारे, आप तो महात्मा गांधी को, ये तो गोडसे के औलाद है, गोडसे की औलाद है, तो महात्मा गांधी को जो मार दिया उसका बाप ने महात्मा गांधी को मार दिया, वो हमको मारने की बात कर रहे।
आपको बड़ी मिर्ची लग जाती है, आपको बहुत जल्दी मिर्ची लग जाती है। अनुराग ठाकुर ने साफ तौर पे बोला तो आप कहते हो। एक बात बताइए, एक बात बताइए, अनुराग ठाकुर जी ने जब बयान दिया था तो ओबीसी ने कैसे बोल दिया कि मैं कहीं भी जाते?
तो वो गोडसे की औलाद तो मारेगी ना गांधी के लोगों को।
ओबीसी ने क्यों बोला? ओबीसी को लगता है क्या वो आतंकवादी है?
अरे गांधी को जिसने मार दिया वो किसी को मार सकते, जो गांधी को मार सकते वो खुद ही किसी को मार सकते।
ओवैसी खुद अपने आप को आतंकवादी मानता है क्या? ओवैसी खुद अपने आप को आतंकवादी मानता है क्या? ओवैसी अपने आप को आतंकवादी मानता है क्या? उन्होंने क्यों बोला? उन्होंने अनुराग ठाकुर जी ने साफ तौर पे बयान दिया था कि जूत गोली मारो सालों को, तो ओबीसी ने क्या बोला कि मैं आतंकवादी हूं, मैं हर जगह जा सकता हूं, मेरे को गोली मारो।
तो जोगिंदर सिंह को मारे, जोगिंदर सिंह को मारे,
<clears throat> आपने साफ तौर
जोगिंदर सिंह को मारे।
पे ओवैसी ने कहा था ना कि मैं कहीं भी जाऊं आप मुझे गोली मारोगे क्या?
अरे एक मंत्री गोली मारता है?
मतलब उन्होंने खुद ही क्लियर कर दिया कि मैं आतंकवादी हूं, कि मुझे आगे गोली मारिए।
नहीं, गोली कौन मारता है? बिल्कुल, अरे बिल्कुल बिल्कुल ओवैसी ने जो कहा बिल्कुल सही कहा।
अरे भैया दिमाग से सोचिए, किस तरह की विचारधारा की बात करते हैं आप।
और जिस तरह के आप मंत्री हो करके मंत्री, नहीं, हम देश को जोड़ने वालों के साथ खड़े, हम गांधी वाले हैं, हम गोडसे के खिलाफ खड़े हैं, हम गोडसेवादी ताकतों के खिलाफ खड़े हैं, जो गांधी के हत्यारों के
अरे देश को तोड़ने वालों के साथ खड़े हैं आप, देश को बरगलाने वालों के साथ खड़े हैं आप, देश को आग लगाने के साथ खड़े हैं आप। आप अपने गिरेबान में झांकिए,
लेकिन सर आप भी तो उसी विचारधारा पर चल रहे हैं ना।
खिलाफ खड़े हैं, हम संविधान के हत्यारों के खिलाफ खड़े हैं, हम
संविधान के
फजील जी
सरकार के हत्यारों के खिलाफ खड़े हैं,
हत्यारों के साथ खड़े,
आप क्या कर रहे हैं?
हम देश के हत्यारों के खिलाफ रखे,
झंडा लेके आप देश को तोड़ने की बात बात करते हैं।
फजील जी,
प्रेमियों के खिलाफ खड़े हैं, जिसने पुलवामा अटैक कराया हम
अरे अपनी दुकानें, ये आप
फजील जी आप
उसके खिलाफ
देशभक्ति की
भी
खड़े हैं।
झूठी दुकानें बंद कर लीजिए, शटर लगा दिए इन झूठी दुकानों के ऊपर।
तो वही कर रहे हैं। फजील जी आप भी तो वही कर रहे हैं टीवी पर बैठकर। हम संगीत सोम के बयान को लेकर बातचीत कर रहे थे और आप खुद ही जूतों पे जवाब पर उतर आए। आपने कहा कि जूतों से
अरे
बिल्कुल जूता, अगर
मारेंगे, क्या
आपको
कानून कोई काम नहीं करेगा,
शोभा देता है टीवी पर बैठकर आपको ये सब चीजें?
इस तरह की विचारधारा,
जब कानून कोई काम
माफी मांगिए सर
अगर इस तरह की
नहीं करेगा,
आप।
विचारधारा इनकी है, इससे साफ तौर पे पता चलता है इनको दर्द होता है, इनको दिक्कत होती है।
जब कानून कोई काम नहीं करेगा तो आम जनता को अपने हाथ में हथियार उठाना पड़ता है।
इनको दिक्कत किस बात की है?
इतिहास है इस देश का, हमेशा इस देश कौन नक्सली बनता है, कौन आतंकवादी बनता है, ऐसा ही राजनेता, ऐसे ही उद्योगपति देश के जिस तरह से काम करते हैं वो करते हैं।
इनको दिक्कत है कि भैया 303 सीट, इनको दिक्कत है कि 2014 के अंदर पूर्ण रूप से मोदी जी सत्ता में आ गए, उसके बाद 303 सीटें लगे 2019 में, फिर सत्ता में आ गए। इनके पेट में दर्द होता है, इनको दिक्कत होती है कि भैया पूरा देश में मोदी में कैसे हो रहा है, वातावरण बदल रहा है, पूरी देश की जनता क्यों उनके साथ है। इवन मुसलमान भी, आपने देखा होगा 2000,
लेकिन विनय जी मैं आपसे भी एक सवाल करना चाहती हूँ। विनय जी मैं आपसे भी एक सवाल करना चाहती हूँ। संगीत सोम जो बार बार यहाँ पर बयानबाजी करते हैं, हालांकि फजील जी आपने जो यहाँ पर कहा वो बिल्कुल ठीक नहीं, टीवी पर इस तरह से बयानबाजी आप नहीं कर सकते हैं, ये आपको भी शोभा नहीं देता। अगर आप संगीत सोम पर सवाल खड़े कर रहे हैं तो इस तरह की बात कर कर आप पर भी सवाल खड़े होते हो। मैं चाहूंगी कि आप टीवी पर बैठे हुए हैं और इस तरह की भाषा इस्तेमाल करते हैं तो माफी मांगनी चाहिए, आपको भी शर्म आनी चाहिए अपनी इस बात पर। और विनय जी मैं आपसे भी जानना चाहती हूँ, आप देवबंद की बात को कर रहे हैं और अगर आपके नेता इस तरह की बयानबाजी कर रहे हैं,
सबसे ज्यादा शर्म तो इस चैनल को आनी चाहिए जो संगीत सोम पर डिबेट करा रहे। सबसे ज्यादा शर्म R9 को आनी चाहिए कि संगीत
मतलब आप
सर आप कैसी बात, क्यों
सोम जैसे गलत
इतने
आनी चाहिए सर,
आदमी से
बौखला गए, आप
क्यों आनी चाहिए सर, किस
तो आपको शर्म आनी चाहिए।
इतने बौखला गए,
शर्म तो
बात को लेकर R9
आप इतने
चैनल को आनी
TV को आनी चाहिए शर्म?
बौखला गए कि आप
चाहिए। ये
सर
मीडिया को ही दोषी साबित कर रहे हैं। अरे
डिबेट का विषय नहीं
आप इस तरह से
भैया, ये इनकी
है।
बयानबाजी करेंगे हम आपको
निराशावादी
कुत्ते भूकते हैं, भूकने
रोकेंगे नहीं।
सोच है, ये इनकी घटिया सोच है, इनकी घटिया सोच इनको उजागर करती है कि इन्होंने मीडिया को ही कटघरे में खड़ा कर दिया, क्योंकि इनको पता है ये केवल इनको ये ना सुप्रीम कोर्ट से ताल्लुकात रखते, ना ये अपना पार्लियामेंट संसद से वो रखते, ना मीडिया
दीजिए। कुत्तों के
और सर R9 TV को कोई शर्म नहीं आएगी, आप लोगों को सम्मान तौर पर हम बुलाते हैं, इस तरह से डिबेट में बुलाते हैं।
जगत से रखते। इनको केवल इनको दिक्कत होती है अगर ये इनको अपना न्याय चाहिए तो कहां जाते हैं भैया? जेएनयू जाते हैं, एएमयू जाते हैं, जामिया इस्लामिया यूनिवर्सिटी जाते हैं, वो इनका संसद पार्लियामेंट है, वो इनका सब कुछ है।
नहीं, बीएचयू भी जाते हैं, बीएचयू भी जाते हैं, बीएचयू बंद है, बीएचयू बंद है, दिल्ली यूनिवर्सिटी बंद है, एक भी
इनकी जो सोच है, सोच को बदलिए आप मीडिया को।
फजील
बच्चा दिल्ली के अंदर नहीं है, बीएचयू बंद
अब
जी मैं
है,
आपने
विनय जी से
काशी विद्यापीठ
जिस
सवाल करना चाहती थी।
बंद है, पूर्वांचल यूनिवर्सिटी बंद है,
चैनल पे आप बैठे हो,
फजील जी
लखनऊ यूनिवर्सिटी बंद है, दिल्ली यूनिवर्सिटी बंद है,
आप जिस चैनल पे बैठे हो, आप उसी चैनल को कटघरे में खड़ा कर
बिल्कुल,
हैदराबाद की यूनिवर्सिटी बंद है, कलकत्ता की यूनिवर्सिटी बंद है,
रहे हो। अरे सोचना चाहिए आपको, जिस चैनल पे आप खड़े हो
फजील जी मैं सवाल विनय जी से करना
शांति निकेतन बंद है।
उसी को कटघरे
चाहती थी।
कौन सी हैदराबाद, चेन्नई, कौन सी यूनिवर्सिटी इस देश में खुली आज बताओ हमको आप।
में खड़ा करते हो आप।
क्या सब आतंकवादी है?
तो कौन केवल कुछ मैं बार बार कहना चाहता हूं, कुछ लोग हैं, मुट्ठी भर लोग हैं जिन्होंने देश का माहौल खराब कर रखा है, मुट्ठी भर लोग हैं जिन्होंने देश का माहौल खराब कर रखा है।
सारे छात्र आतंकवादी है आपकी नजर में? देश की कौन सी यूनिवर्सिटी इस समय पढ़ाई कर रही है? अभी चलो, मुट्ठी भर नहीं, ये मुट्ठी भर नहीं है, ये एक तूफान है जो बर्बाद कर देंगे हम गोडसे वादों को।
इसके अलावा माहौल किसी ने नहीं खराब कर रखा।
ये गोडसे का अंतिम है, अब इसके बाद गोडसे नहीं आएंगे देश के अंदर।
अगर माहौल खराब कर रहा होता, 2019 में 303 सीट जीत गए प्रधानमंत्री मोदी जी, दोबारा से प्रधानमंत्री नहीं बनते।
विनय जी एक सवाल,
ये गोडसे के लोग हैं
आपको सोचना पड़ेगा, सोचना
विनय जी एक
जो गांधी के हत्यारे हैं, ये
देगा आपको।
विनय जी, विनय जी,
गलती से शासन में आ गए हैं, हमें मालूम है, हम लोग गांधी
गलती से शासन में आ गए
विनय जी,
वाले लोग हैं, गांधी वाले लोगों को ये बर्दाश्त नहीं कर पा रहे और इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि देश में कैसे लोग सड़क पर खड़े होकर अपना आंदोलन कर रहे।
भैया, चुन के आए भैया, 303 सीट दी गए, देश की देवतुल्य जनता ने 303 सीट देके इनको पार्लियामेंट में पहुंचाया है, देश की सत्ता में पहुंचाया है। सोचना चाहिए आपको, देवतुल्य जनता ने 303 सीट देके पहुंचाया है।
देश में संविधान को डुबाने के लिए नहीं पहुंचाया है, संविधान को तोड़ने के लिए नहीं पहुंचाया है, देश की एकता को खत्म करने के लिए नहीं पहुंचाया है, बैंकों को बंद करने के लिए नहीं पहुंचाया है, बेरोजगारी बढ़ाने के लिए नहीं पहुंचाया है, आरबीआई को बंद करने के लिए नहीं पहुंचाया है।
अरे भैया किस तरह की बात करते हैं आप? देश की मुट्ठी भर लोग देश की एकता खत्म करेंगे, मुट्ठी भर लोग देश की एकता खत्म करेंगे। आपको घटिया सोच को बंद कीजिए, जो घटिया सोच है आपकी।
आपको देश को लूट रहे हैं आप लोग, अंबानी और अदानी ये दो इस देश के लूट रहे, उद्योगपतियों के हाथ की गुलाम है ये सरकार। उद्योगपतियों के माध्यम से देश की जनता को लूटा जा रहा है, बैंक को बंद कराया जा
सर
70 साल
रहा है, बेरोजगारों को लूटा जा रहा है,
आप कहां पहुंच गए हैं? संगीत सोम
से देश को
बेरोजगार हो रहे
की बात हो रही
लूटने
देश में।
थी,
वाले, आज 70 साल से देश को लूटने वाले आज 6 साल के प्रधानमंत्री के ऊपर आरोप लगाते हैं।
और आप कह रहे हैं कि उद्योगपतियों की दलाल है ये सरकार। उद्योगपति आम आदमी की बात को नहीं सुन रहे।
6 साल के, आप, मैं आपसे क्लियर कट पूछना चाहता हूं, 6 साल के अंदर आप एक सिंगल घोटाला बता दीजिए, सरकार का सिंगल घोटाला 6 साल के अंदर आप बताइए। और मैं आपको 70 साल के अंदर पूरे देश को बेच खा गया है, Congress पार्टी पूरे देश को बेच खा गई है 70 साल से।
आपने राफेल का रेट बताया नहीं? राफेल का रेट बताया आपने? कितने में राफेल खरीदा बताया आपने कभी? राफेल कितने में खरीदा बताया आपने कभी?
लेकिन विनय जी एक सवाल आपसे,
अरे भैया राफेल को पकड़ के बैठे हो, क्लियर हुआ ना, पार्लियामेंट में भी क्लियर हुआ।
आप बताइए ना। अरे आप बताइए ना। नहीं नहीं, बताइए कितने में खरीदा।
अरे भैया पार्लियामेंट में क्लियर हुआ ना, आपके नेता क्यों पीछे हट गए?
अरे भैया बताइए कितने में खरीदा। अरे राफेल, राफेल हमारे नेता नहीं हो, आपके नेता हैं।
आपके कपिल सिब्बल ने, कपिल सिब्बल हमारे नेता है, ये बौखला गए, ये इनकी भड़ास निकल रही है, ये बौखला गए, इनको सोचना चाहिए, ये बौखला गए
अरे आपके नेता हैं, वो सब फूल छाप कांग्रेसी है, ये फूल छाप कांग्रेसी है, ये फूल छाप कांग्रेसियों की बात कर रहे। आप
विनय जी, लेकिन
नेता।
बताओ राफेल का रेट क्या है, कितने में राफेल खरीदे?
सोचना, विनय जी सोचना आपको भी चाहिएगा, क्योंकि जिस तरह से संगीत सोम ने बयानबाजी की है, जाहिर तौर पर क्या आपको नहीं लगता कि घी में आग डालने जैसा उन्होंने किया है? क्योंकि जिस तरह से यहाँ पर देखे,
मैंने आग डालने की तो आग जलाई
मैं साफ तौर
लेकिन
जाती है,
पे
फजील जी मैं उससे पहले आपके पास आना चाहती हूँ।
आग जलाई जाती है घी डालने के लिए ना।
फजील जी, लेकिन मैं आपके पास आना चाहती हूँ,
ये तो हवन है, हवन में सभी लोग अपना घी डालते हैं।
मैं साफ तौर पे
लेकिन फजील जी आप एक, विनय जी एक,
जब बदतमीजों का कोई इलाज सरकार नहीं कर पा रही है तो हमको तो करना ही पड़ेगा ना, आम आदमी को करना ही पड़ेगा।
साफ भारतीय
फजील जी मैं विनय जी से सवाल कर रही हूँ ना, उनसे जवाब लूंगी, लेकिन एक बात आपसे मैं कहना चाहती हूँ, जो अपने आपने अभी थोड़ी देर पहले जिक्र किया कि R9 TV को शर्म आनी चाहिए, आप लोगों को सम्मान के तौर पर बुलाते हैं हम यहाँ पर, और आप इस तरह से बैठकर
भारत
आपके बुलाने से हम कोई बधुआ मजदूर नहीं है आपके, जो आप कहेंगे हम वही करेंगे।
टीवी पर बैठकर आप R9 TV को शर्मिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं, तो नहीं, शर्मिंदा आपको होना चाहिए
आपको डिबेट का इतना
ये बौखला गए
क्योंकि आपने ऐसी बयानबाजी की है।
बैंक बंद रहा है,
माफी
मैडम,
बैंक बंद हो रहा है, लोग बेरोजगार हो रहे हैं,
मांगिए सर, आप माफी मांगिए सर। आप
ये इनकी जो सोच है वो आज दर्शा दी है, आज वो सोच इनकी दर्शा दी है, कितनी घटिया
उस पर डिबेट नहीं हो रहा है। आर्थिक आज बजट चल रहा है, बजट पे डिबेट नहीं हो रही है। क्या डिबेट हो रही है
आप कहां से कहां ले
सोच है इनकी।
भाई?
जाते हैं? खुद
संगीत
ये कभी किसी को नहीं
अपने आप
सोम पे डिबेट हो रही है।
मानते, ये घटिया सोच है इनकी।
बयानबाजी करते हैं तो ठीक है, लेकिन दूसरा करता है तो सवाल खड़ा करते हैं। विनय जी, लेकिन आपसे मैं सवाल करना चाहती हूँ, क्या आपको नहीं लगता कि आग में घी डालने जैसा काम कर रहे हैं संगीत सोम, और बार बार वो उस तरह की बयानबाजी करते हैं?
मैं बार बार मैं बतौर,
और देवबंद में आप लोग जब कह रहे हैं कि मदरसों में इस तरह से चीजें होती हैं, तो आप लोग क्यों नहीं कोई कदम उठा रहे हैं, क्यों नहीं आधुनिकता से जोड़ रहे हैं उनको?
देखो, बतौर पार्टी प्रवक्ता मैं
लेकिन गलती सिर्फ विपक्ष में बैठे लोगों की नहीं है फजील जी। लेकिन आपने जो सवाल यहाँ पर खड़ा किया था R9 TV पर, उस पर मैं चाहूंगी कि आप माफी मांगे।
इनको माफी मांगनी पड़ेगी, इनको आज इस मंच पे माफी मांगनी पड़ेगी। अगर इस तरह, अगर ये सिर्फ आपके ऊपर उंगली नहीं उठाई, R9 के ऊपर उंगली नहीं है, पूरी लोकतंत्र के मंदिर पार्लियामेंट के अंदर, लोकतंत्र के अलावा जो तुम्हारा चैनल है, पूरी मीडिया जगत है, सबके ऊपर उंगली उठाई है इन्होंने। इनको माफी मांगनी पड़ेगी, चैनल पे इनको माफी मांगनी पड़ेगी, बतौर कैमरा के आगे इनको माफी मांगनी पड़ेगी।
आप लोगों को बात रखने का मौका देते हैं सर, आप बुलाते हैं हम आपको इसलिए, लेकिन इसलिए कि आप हम पर ही सवाल खड़ा कर दें। खैर ये मुद्दे से भटक ले, लेकिन आपके अंदर अगर थोड़ी भी इंसानियत है, आपको थोड़ा सा भी लग रहा है तो आपको माफी मांगनी चाहिए, क्योंकि आपको शोभा देना चाहिए, क्योंकि आपने जिस तरह से बोला वो ठीक नहीं, ऊपर से आप हम पर ही सवाल खड़ा करते हैं।
मीडिया जगत लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहलाया जाता है और चौथे स्तंभ के ऊपर आप इस तरह का अगर उंगली उछालोगे तो इनको माफी मांगनी
आपको
विनय जी इनको छोड़िए, लेकिन मैं आपसे जवाब लेना चाहती हूँ।
पड़ेगी।
इनको नहीं लग रहा है कि इनको माफी मांगनी चाहिए, लेकिन आपको शर्मिंदा जरूर होना चाहिए फजील जी। लेकिन विनय जी आप बताइए, आप क्यों नहीं करते हैं, क्यों नहीं आधुनिकता से जोड़ते हैं मदरसों को जब आप इतनी तरह की बयानबाजी करते हैं आपके नेता?
मैं सबसे पहले R9 के ऊपर जो उंगली उठाई, मैं कहना चाहता हूं जो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ होता है मीडिया जगत, उसके ऊपर अगर कोई बौखला के इस तरह की विचारधारा रखता है तो आप साफ तौर पे समझ सकते हो कि देश के अंदर इन्होंने क्या माहौल क्रिएट कर रखा है। वही माहौल है जो टुकड़े पर चंद लोग हैं जिन्होंने पूरे देश की रूपरेखा खराब कर रखी है।
लेकिन सर माहौल तो आपके लोग भी बना रहे हैं।
आप देख रहे होंगे जहां पे पूरी दिल्ली के अंदर किस तरह की आगजनी की है, किस तरह का उपद्रव किया है। इन्हीं के लोग कुछ छुपे हुए लोग हैं जो टुकड़े टुकड़े गैंग वाले भी हैं। इसके अलावा जो इन तरह की विचारधारा रखते हैं, जिन्होंने पूरी आगजनी देश के अंदर लगा रखी है, पूरी दिल्ली को बर्बाद करके रखा है, किस तरह के प्रदर्शन और धरना प्रदर्शन करके बैठे हुए हैं, इनको सोचना
और सर आपके नेता क्या विचारधारा रखते हैं?
बुरा लग रहा है आपको, धरना प्रदर्शन नहीं होना चाहिए देश में, धरना प्रदर्शन नहीं होना चाहिए देश में, नहीं होना चाहिए देश में।
पड़ेगा। जिस तरह की इनकी सोच है इनको सोचना पड़ेगा। केवल किया भैया मुट्ठी भर लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं, मुट्ठी भर लोग धरना प्रदर्शन कर रहे हैं और आप दूसरे के ऊपर आरोप लगाते हो, आप दूसरे के ऊपर आरोप लगाते हो।
अरे गोडसे के लोग, यही दिक्कत है। अरे क्यों मुट्ठी भर नहीं, 10 लाख लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, आपको पता नहीं। अब गोडसे के लोगों को प्रॉब्लम है कि गांधी के लोग धरना क्यों कर रहे।
आप अपने गिरेबान में पहले खुद झांकिए, तब आप दूसरे बात करिए।
ये गोडसे की औलाद है, ये गोडसे हैं, ये गांधी को गोली मार दिए, हमको क्यों नहीं मारेंगे?
विपक्ष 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 बौखला गया है, विपक्ष के पास में कोई दूसरा मुद्दा नहीं है, प्रधानमंत्री को घेरने का कोई मुद्दा नहीं है, इस वजह से मुट्ठी भर चंद लोग हैं जो बार बार इस तरह की बात करते हैं।
जब गोडसे के लोग सरकार में है, उनको धरना करने में तकलीफ है। अरे आज पार्लियामेंट सेशन है मैडम, आज पार्लियामेंट सेशन है, आज आपको बजट पे बात करनी चाहिए थी।
और मैडम मैं दूसरा मैं कहना चाहूंगा, मैडम जो संगीत, मैडम मैं दूसरा कहना चाहूंगा,
अरे ये तुच्छ आदमी जो किसी को कुछ भी बोलता रहता है, उस पर आज डिबेट करा रहे हैं आप। हम ये कहना चाहते हैं कि आज पार्लियामेंट में बजट सेशन स्टार्ट हुआ है, आज डिबेट बजट पे होनी चाहिए, आर्थिक मुद्दों पर बहस होनी चाहिए।
सर आप अपनी बात रखिए ना, आप R9 TV को क्यों सिखा रहे हैं कि कैसे चलाना है चैनल?
आज बेरोजगार नौजवान अपने लिए रोजगार मांग रहा है, आज चर्चा उस पर होनी चाहिए।
अपनी बात रखिए ना सर, आप इस मुद्दे पर
अरे
ये एक
संगीत सोम पर चर्चा होनी, आप मत
अरे
हफ्ता तय करेगा कि अगला एक साल
बताइए सर, आप मत बताइए कि R9
आपको पता नहीं,
हिंदुस्तान का कैसा होगा।
TV को कैसे चलाना है, आपसे नहीं सीखना चाहते हैं।
आपको जब डिबेट में आने से पहले आपको पता नहीं था कि किस वजह से आप डिबेट में आए हो।
जो मुद्दा है उस पर बात रखिए ना सर, हम सुन रहे हैं आपको, आप हमें सिखा रहे हैं कि कौन से मुद्दे पर बातचीत होनी चाहिए।
अरे भैया कॉमन सेंस का यूज तो किया कीजिए। आप दूसरे के ऊपर उंगली उठा रहे हो, मीडिया के ऊपर उंगली उठा दी आपने।
अरे बिल्कुल उठा सकते हैं, सब स्वतंत्र है देश। किसी गोडसे के लोग नहीं चाहते कि किसी को उंगली उठाई जाए।
मतलब ये इनका कहना यह है कि जो है, इनका कहना यह है कि हम ही सब कुछ है, हमारे अलावा कोई कुछ नहीं है, इसलिए ये किसी को मानते नहीं है, इसलिए किसी की सुनना नहीं चाहते,
गोडसे के लोग हैं, ये गोडसे के औलाद है जो गांधी को गोली मार दिया, अब उनके बच्चे हमको गोली मारने की बात कर रहे।
सर
इसलिए किसी की सुनना ही नहीं
गोडसे की
आप मुद्दे पर आइए ना
चाहते।
औलाद अब मुसलमानों को गोली मारेगा, जिसने गांधी को गोली मार दिया।
सर, मुद्दे पर आइए आप।
अब गोडसे के लोग अब हमको गोली मार रहे।
किसने गोली मार दी, किसने गोली मार दी, किसने गोली मार दी?
जो अरे गोडसे ने गांधी को गोली मारा कि नहीं मारी?
किसने गोली मार दी? किसी ने गोली मार दी क्या?
गोडसे, आप गोडसे के औलाद हो, आप
किसी ने गोली मार दी क्या?
सर आपको जनता
गोडसे गांधी को गोली जब
किसी ने गोली
सुन रही है, आप
मार सकते हो तो
मार दी क्या?
दोनों को जनता
किसी ने गोली मार
हमको भी बुला रहे, हम तो
सुन रही है।
दी क्या?
कह रहे हैं कि हम तैयार हैं गोली खाने के लिए, ले आओ जगह बताओ, हम आते हैं।
कल आपने देखा होगा गृह मंत्री ने साफ तौर पे, जो गोपाल जो लड़का पकड़ा गया था, साफ तौर पे बोला कि हम इसका समर्थन नहीं करते और इसके लिए कानूनन कार्रवाई की जाएगी। आपको फिर भी समझ नहीं आता?
तो कैसे पुलिस के बीच से निकल गया वो?
देश का गृह मंत्री कह रहा है, अरे देश का गृह मंत्री कह रहा है भैया, समझ नहीं आती आपको?
कैसे पुलिस के बीच से निकल गया? कैसे पुलिस के बीच से वो लड़का कैसे निकल गया? पुलिस के
आपको ना
विनय
बीच पुलिस ने
आप,
जी, लेकिन जो यहाँ पर आक्रामक रुख आप दिखा रहे हैं, ये ऐसे आक्रामक रुख आप उन लोगों पर भी दिखाइए जो इस तरह की बयानबाजी भी करते हैं।
भेजा।
फजील जी तो अपनी बात नहीं रख पा रहे हैं, वो तो हमें सिखा रहे हैं कि चैनल कैसे चलाना है, लेकिन सर आपसे नहीं सीखना है। हमारा मुद्दा ये था, आप उस पर बात रखते हैं तो जाहिर तौर पर जनता भी आपको सुन रही है और समझ पाती कि आखिर क्या। लेकिन जहां सवाल खड़े करने वहां तो आप सवाल खड़े करते नहीं है, लेकिन दूसरी जगह पर आप सवाल जरूर ठोक देते हैं।
अरे मैडम, आज डिबेट होना चाहिए था फाइनेंस पर, आज
फजील जी सर आप हमें मत बताइए ना, आपको
अरे सर
अर्थशास्त्र पर, बजट पर।
पता तो था कि मुद्दा क्या था।
आज एक बेरोजगार लड़का तय, बेरोजगारी तय होनी है कि बैंक क्यों बंद हो रहा है, फैक्ट्रियां क्यों बंद हो रही है, इस पे डिबेट नहीं करा रहे, करा रहे हिंदू मुसलमान पर, मदरसा पर।
लेकिन विनय जी, ये आक्रामक रुख आपको अपने नेताओं पर भी दिखाने की जरूरत है, क्योंकि बार बार वो इस तरह की बयानबाजी करते हैं और विवादों को तूल देते हैं। विनय जी आप नहीं सुन पा रहे हैं।
अरे कहाँ गया मोदी जी का मदरसा?
आपको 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 डिबेट का पता नहीं था?
हाथ में कंप्यूटर, दूसरे में कुरान, कहाँ गया? एक साल से ऊपर तो हो गया, कहाँ गया कुरान, कहाँ गया कंप्यूटर, कौन से मदरसा
सर आप दोनों की तो बहस यूं ही जारी रहेगी और इस बहस का कोई
हर जगह
आधुनिकीकरण हो गया?
मतलब नहीं निकलता है।
आपको पता होगा, मदरसों के लिए आपने देखा होगा, मदरसों को मॉडिफाई करने के लिए प्रधानमंत्री मोदी जी ने काम किया है।
अरे झूठ बोलते, झूठ बोल करके ये गोडसे के लोग अमेरिकावादी। अरे अमेरिका को खुश करो आप अमेरिका से प्रेम करो, पाकिस्तान से प्रेम करो।
मदरसों को अंदर कंप्यूटर की काम करने के लिए प्रधानमंत्री काम किया है।
अमेरिका के कहने पर पुलवामा अटैक
उससे पहले मदरसों के अंदर क्या पढ़ाया जाता है
चलिए
हुआ और
आप भी जानते हो।
विनय जी,
उन्होंने
उनके
फजील जी, आप
पाकिस्तान से हमला नहीं
ऊपर
दोनों का ही बहुत बहुत
किया। इससे
हथियार देने की बात करते हैं,
शुक्रिया।
ज्यादा और क्या हो सकता है?
उनके ऊपर उग्र बनाने की बात करते हैं।
फजील जी, अहमद जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
उससे पहले वहां किस तरह की विचारधारा की बात करते थे।
विनय जी, आपने इन दोनों ही नेताओं को सुना, लेकिन जब बात होती है बात रखने की, अपने सवाल रखने की, तो तब सवाल नहीं रखे जाते, बल्कि दूसरों पर सवाल जो है वो दाग दिए जाते हैं। लेकिन जिस तरह से बयानबाजी होती है, आपने सुना, यहाँ पर दोनों लोगों की बातों को सुना, लेकिन सवाल यहीं पर खड़ा हो जाता है कि आखिर इस तरह की बहसबाजी क्यों, अपनी बातों को क्यों नहीं रखा जाता और ऐसे लोगों पर कार्रवाई क्यों नहीं होती है जो इस तरह की बयानबाजी कर देश के माहौल को खराब करने की कोशिश करते हैं। इसी के साथ Face2Face में बस इतना ही। आगे भी जारी खबरों का सिलसिला आप देखते रहिए R9 TV, सिर्फ khabar के लिए।